नमस्कार मित्रों, खुशी होती है आपसे बात करके। संख्या में भले ही कम हो, लेकिन अपनी उपस्थिति का एहसास कमेंट्स के माध्यम से करा देते हैं। मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं कि समय समय पर मेरे पास आपके सवाल आते हैं और उनसे पता चलता है कि आपकी जागरूकता कितनी है। आज भी एक सवाल आया है मास्टर होरीलाल जी का हरदोई से। लिखते हैं कि मैं युवावस्था से ही किसी सिद्ध पुरुष से मिलना चाहता हूं, लेकिन कई प्रसिद्ध साधुओं से, बाबाओं से, ज्योतिषियों से मिला भी, लेकिन कुछ पाया नहीं। अब मैं क्या करूं? होरीलाल जी, जीवन में जब भी कोई व्यक्ति जागरूकता की ओर बढ़ता है और उसे लगता है कि मैं जान लूं कि सत्य क्या है, जब उसके मन में यह सवाल आता है कि क्या समाधान मिल सकता है और उस समाधान की खोज में जाता है, सत्य की खोज में निकलता है, तो उसका पाला ऐसे लोगों से पड़ता है जैसा आपके साथ हुआ। निश्चित रूप से वो क्षण सौभाग्य का होता है जब किसी के मन में किसी सिद्ध पुरुष से मिलने की इच्छा जगे। लेकिन आपने लिखा है कि मैं कई प्रसिद्ध साधुओं से मिला, बाबाओं से मिला, ज्योतिषियों से मिला, और मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आपकी खोज ही गलत है। सच ये है कि सिद्ध पुरुष जरूरी नहीं है कि प्रसिद्ध हो, और प्रसिद्ध पुरुष से सिद्धि बहुत दूर चली जाती है। इसे समझना होगा। इस मार्ग में लोग जिंदगी भर धोखा खाते हैं, लेकिन समझ नहीं पाते कि उनकी खोज ही गलत है। अगर आप किसी प्रसिद्ध पुरुष की खोज में जा रहे हैं, यानी वो कोई कलाकार है, नेता है, व्यापारी है, तो इसका आपको लाभ मिलेगा। सिद्ध पुरुष अंतर्मुखी होता है और वो स्वयं में डूबा होता है। सिद्ध पुरुष हमेशा आंतरिक शक्तियों पर विश्वास करता है, संयम पर विश्वास करता है, स्वाध्याय पर विश्वास करता है, स्वयं पर विश्वास करता है। और प्रसिद्ध पुरुष को हमेशा ये चिंता रहती है कि वो बहिर्मुखी होता है और हमेशा लाइक्स गिनता रहता है, फॉलोअर्स बढ़ाता रहता है, सब्सक्राइबर्स गिनता रहता है। उसका भरोसा बाजार पे होता है, विज्ञापन पे होता है, संख्या पे होता है, जबकि सिद्ध पुरुष एक ही चीज पर भरोसा करता है और वो है सत्य।
सिद्ध हमेशा प्रसिद्धि से दूर रहता है और सिद्धि प्रसिद्ध व्यक्ति से बहुत दूर चली जाती। सिद्धि जितनी कम होगी, प्रसिद्धि की भूख उतनी ज़्यादा होगी। इसलिए सत्य की खोज में, समाधान की खोज में निकलने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि हमें खोजना क्या है। तो निश्चित रूप से इस संसार में खोजने वालों को सत्य भी मिला है, समाधान भी मिला है और शांति भी मिली है। इतना ध्यान और प्रेम से सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।